दोस्तों नमस्कार, लाइव मिल्किंग चल रही है भाई। बस ये समझ लो मैं भी आज पूरे दिन ही कोई मिलना जुलना इस एरिए में, सरदुलगढ़ वाले एरिए में, बलाडे वाले एरिए में रहा और बस ये वीडियो बंद करते ही जो है आप लाइव मिल्किंग करेंगे। सामने नवाब की झोटी है, खाली की थी मैंने कल शाम को और सुबह जो दूध दिया झोटी ने वो दिया आठ
आठ किलो एक सौ तिरानवे ग्राम।
आठ किलो एक सौ तिरानवे ग्राम दूध दिया। सेवक भाई की ये झोटी है, गांव का नाम है कोराला और मानसा जिले में पड़ता है, शायद सरदुलगढ़ तहसील है, शायद सरदुल सरदुलगढ़ तहसील है।
हाँ जी हाँ जी।
बहुत ही खूबसूरत झोटी नवाब की जो है भाई ने तैयार की है और मैं मिलवाता हूँ भाई से। शाम को जितना भी दूध देगी, टोटल जितना दूध होगा वो वीडियो में नीचे चल रहा है भाई। दोनों टाइम का जोड़ के आप बता देंगे। आजकल तीन ही टाइम मिल्किंग कर रहे हैं। तो सेवक भाई कैसे हो? सत श्री अकाल जी।
ठीक है, सत श्री ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਾਈ ਜੀ।
ठीक हो जी?
हाँ ठीक है, बढ़िया सुरिंदर।
तो आज तो एक कोहिनूर की कट्टी भी आ गई आपके पास है, तो किस्मत ठीक चल रही है।
हाँ सुरिंदर भाई। हाँ हाँ।
तो झोटी आज बच्चा दिया उसने दूसरी ने,
हाँ ਤੜਕੇ ਸਾਢੇ ਕੁ ਅੱਠ ਵਜੇ ਤੱਕ ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਾਈ।
ठीक है। तो भाई कैसी लगी नवाब वाली कट्टी?
बहुत अच्छी लगी सुरिंदर।
अच्छा, इसकी माँ कितने दूध वाली थी?
हाँ।
पहले ब्यात में माँ ने कितना दूध दिया, इसने कितना दिया?
ਉਹਨੇ ਸੁਰਿੰਦਰ 8 ਕਿਲੋ, ਦੂਜੇ ਸੂਏ 13 14 ਕਿਲੋ ਬਾਈ।
अच्छा, तो दूसरे सुए में तेरह चौदह किलो।
हाँ।
इसका अगर सुबह की एवरेज निकाले तो लगभग लगभग सोलह सोलह किलो दूध हो गया उससे।
ਇਹ ਇਹ ਉਦੋਂ ਅੱਪ ਹੋ ਗਈ ਸੁਰਿੰਦਰ ਉਹਦਾ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅੱਪ ਹੋ ਗਈ। ਇਹ ਸੁਰਿੰਦਰ 18 ਕਿਲੋ ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਗੱਲ ਕਰ, ਸਾਡਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਿਸਟਮ ਹੱਲ ਗਿਆ ਆਪਦਾ ਤੇ 18 ਸਵਾ 18 ਕਿਲੋ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਸੁਰਿੰਦਰ, ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਜ਼ ਤੋਲਦੀ ਸੀ।
हाँ हाँ, अच्छा, आज मेरे को लग रहा है जैसे शाम को दे देगी नौ किलो दूध।
ਹਾਂ ਸੁਰਿੰਦਰ ਦੱਸੂਗਾ ਕੰਡਾ ਆਪ ਤੋਲ ਲਾਂਗੇ ਬਾਈ।
<laughs> तो क्या क्या दाना दे रहे हो झोटी को भाई?
ਦਾਣਾ ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਾਈ ਕੁਛ 40 ਕੁ ਕਿਲੋ ਕਣਕ ਪਾ ਦੇਣੇ ਕੁਆਟਲ ਚ, 10 ਕਿਲੋ ਵੜੇਵਿਆਂ ਦੀ ਖਲ, 10 ਕਿਲੋ ਸਰੋਂ ਦੀ, 10 ਕਿਲੋ ਸਰੋਂ ਤੇ 10 ਕਿਲੋ ਛੋਲਿਆਂ ਦੀ ਚੂਰੀ, ਇਹ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਸ ਬਾਈ।
हाँ हाँ, चना थोड़ा दे रहे हो।
ਹਾਂ ਚਨਾ ਬਸ ਕਿਲੋ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਲੋ ਡੰਕ ਦਾ ਬਸ।
अच्छा, तो क्या, कितना किलो दाना देते हो?
ਇਹਨੂੰ ਸੁਰਿੰਦਰ 7 ਕਿਲੋ ਤੇ ਅੱਜ ਸੁਰਿੰਦਰ ਇਹਨੂੰ ਕਿਲੋ ਵੱਧ ਦਿੱਤਾ ਬਾਈ ਦਾਣਾ ਚ, 1.5 ਕਿਲੋ ਵੱਧ ਪਾਇਆ ਗਾ ਅੱਜ।
अच्छा अच्छा
ਤਾਂ ਅੱਗੇ 2 ਵਜੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਮੈਂ 12 ਵਜੇ ਘਰੇ ਸੀ, 12 ਵਜੇ ਖਵਾਤਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ 2 ਵਜੇ ਵਾਲਾ, ਤੇ ਹੱਥ ਨੇ 4 ਵਜੇ 1.5 ਕਿਲੋ ਦੁਬਾਰਾ ਖਵਾਤਾ ਇਹਨੂੰ।
अच्छा, आज ज्यादा खिलाया।
ਹਾਂ
आज अभी चार बजे खिलाया हुआ तो दूध तो बनेगा नहीं, वैसे ही पेट भर दिया इसका बेचारी का है, औखी सी हो रही है, हैं?
ਤੜ ਹੋਰ ਸੁਰਿੰਦਰ। ਹਾਂ
तो सात किलो दाने पे देती रही है नौ नौ किलो दूध।
ਹਾਂ, ਸਾਢ ਨੌ, ਸਾਢੇ ਨੌ ਕਿਲੋ ਡੈਰੀ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਬਿਨ ਕੱਟਾ ਛੋੜੇ ਪਾ ਕਰਨਾ ਸੁਰਿੰਦਰ, ਸਾਢੇ ਨੌ ਕਿਤੇ ਨੌ, ਅਠਾਰਾਂ ਸਵਾ ਅਠਾਰਾਂ ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਗੱਲ ਕਰ ਵੀ ਹੁਣ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਸਾਡਾ ਸਿਸਟਮ ਹੱਲ ਗਿਆ, ਫੀਡ ਦਾ ਹੱਲ ਗਿਆ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ, ਤੇ ਇੱਕ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਾਥੋਂ ਉਨੀ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਲਝ ਗਿਆ ਸ਼ਾਦੀ 'ਚ, ਉਨੀ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੁਰਿੰਦਰ।
अच्छा, हम्म हम्म, शादी अपने कोई फैमिली में है,
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੁਰਿੰਦਰ।
ठीक है।
ਹਾਂ
तो भाई आप बता रहे थे कि काले भाई ने झंडू के वाले ने,
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਉਹਨੇ ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਾਈ ਜੀ ਇਹ ਲੈ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਸੀਮਨ ਰਖਵਾਇਆ ਸੀ, ਲੈ ਐਮ 51 ਦਾ।
अच्छा,
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਉਹ ਬਾਈ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ।
काले काले के कहने से ही नवाब और एम इक्यावन का सीमन रखा।
ਹਾਂ ਉਹ ਲਿਆਈ ਸੀ ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਾਈ।
अच्छा, हिसार से जाके खुद जाके लेके आए थे।
ਹਾਂ ਹਾਂ ਹਾਂ, ਤੇ ਇਸ ਬਾਈ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈਬ, ਸਵੈਕ ਬਾਈ ਫੱਗੂ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਨੈਕਟ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਚਲੋ ਰੋਜ਼ ਫੋਨ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਸੇਵ।
हाँ। हाँ।
ਉਹਨੇ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰੀ ਆ।
ठीक है।
ਹਾਂ, ਉਸਨੇ ਜ਼ੋਰ ਬਹੁਤ ਲਾਇਆ ਪਰ
तो तो देखो भाई स्वैग भाई ने और तो लाइव चलाने में पूरी भाई ने कोशिश की और
ਮਿਸਾਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਾਈ ਸਵੈਕ ਨੇ ਕਰੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੀ ਹੈ।
अच्छा आ,
ਰੋਜ਼ ਤੜਕੇ ਸੁਬਾਹ ਸ਼ਾਮ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ।
ठीक है। और जो अपने भाई हैं काला झंडू के वाले, जो काफी पुराने जो है अच्छा पशुधन रखते हैं और बहुत धक्के खाए हैं भाई ने पूरे हरियाणा में सीमन के लिए, भैंसों के लिए। झोटी दिखा देता हूँ जी, फिर आप लाइव मिल्किंग चालू करेंगे। और खोल के एक बार खोल के चला रहने दो, चाहे खोलने दो को तो दूध ना कम कर।
ਨਸ਼ਾ ਦੇਖ ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੂੰ ਨਸ਼ਾ ਉੱਠ ਖੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ।
हाँ सारी नसें देखो भाई खड़ी हो रही हैं, बिल्कुल पतली चमड़ी की, बिल्कुल शरीफ शांत झोटी है। घर वाले चुआई करते हैं, पहले एक ही आदमी चोरा था, अब लाइव में के बाद ही दो बैठे हैं
ਹਾਂ ਸੁਰਿੰਦਰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੀ ਬੈਠਾ ਸੁਰਿੰਦਰ ਨਾ ਨਾ ਬਸ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਲੱਤ ਹਿਲਾਤੀ ਹੈ।
और कुछ नहीं कहा झोटी ने।
ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਹੋਰ ਵੀ ਵਧਾ ਜਾਂਦੀ।
हाँ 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 ये देखो भाई नीचे की देख लो झोटी कैसी है।
ਹਾਂ, ਆਦਤ ਨਹੀਂ ਪਈ ਹਜੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ।
और माँ इसकी भाई ने कहा, आ, भाई से ही पूछेंगे, कहा क्या पहले वाली बात को छोड़ देते हैं। भाई साहब इधर आ जाओ एक बार थोड़ा सा। तो इसकी माँ कैसी बताई आपने, इससे ऊंची तकड़ी थी या इतनी थी?
ਨਾ ਸੁਰਿੰਦਰ ਇਹ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੀ।
हाँ इससे छोटी भी थी।
ਹਾਂ, ਇਹ ਇਸ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੀ ਸੀਗੀ ਮਾਂ ਇਹਦੀ।
हाँ हाँ
ਮਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੋੜੀ ਸੁਰਿੰਦਰ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਠੰਡੀ ਜ਼ਿਆਦਾ।
अच्छा, माँ गर्म थी, ये ठंडी है, ठीक है।
ਹਾਂ,
और क्या डिफरेंस है माँ से भाई?
ਮਾਂ ਨੂੰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਦਾਣਾ ਦਾ ਮਾਂ ਜਿੰਨੀ ਲੈਤੀ ਹੈ ਤੇ ਫੈਂਟ ਵੀ ਖੈਰ ਵਧੀਆ ਆਤੀ ਹੈ, 70 75 ਹੁਣ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ।
हाँ अच्छा, अभी मान ले आठ आठ नौ नौ किलो दूध पे सत्तर पिचहत्तर फैट आती है,
ਹਾਂ, ਹੁਣ ਹੁਣ ਆਤੀ ਹੈ ਸੁਰਿੰਦਰ, ਹੱਥ ਰੋਜ਼ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਸਾਰਾ ਦੁੱਧ ਮਿਲਕਰੀ ਪਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ।
ठीक है।
ਹੂੰ।
कई साथी अपने उंगलियां उठा देते हैं सरस्वती पे, नवाब पे, क्या कहोगे भाई साहब, क्या मानते हो, ठीक रहेंगे रिजल्ट?
ਹਾਂ, ਠੀਕ ਰਹਿਣਗੇ ਸੁਰਿੰਦਰ ਬਈ। ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਾਊਟ ਹੈ ਤਾਂ ਡੀਐਨਏ ਟੈਸਟ ਕਰਾ ਲਈ, ਬਲੱਡ ਕਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਲੈ ਜੇ ਆਪਣੇ ਆ ਕੇ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਬਾਈ ਨੂੰ ਕਰਾਉਣਾ।
हाँ इधर आप तैयार हो, उधर आप अभी तैयार हैं।
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਕਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਲੈ ਜੇ ਬਾਈ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਾਊਟ ਹੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਵਾਬ ਦੀ ਹੈਗੀ।
हाँ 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 हाँ। नहीं वैसे बोल देते हैं कि भाई मैं माँ का दूध इतना नहीं इतना होगा, गलत हो गया, वो हो गया, आपको पता ही है सारा कुछ आप सीधा बोलेंगे तो ठीक नहीं रहेगा।
ਹਾਂ ਸੁਰਿੰਦਰ, ਗੱਲ ਮਾਰਨੀ ਸੌਖੀ ਹੈ ਬਾਈ, ਦੁੱਧ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਿਕਲਦਾ, ਹਰੇਕ ਕਹਿ ਜਾਂਦਾ ਸਾਡੀ 17 ਤੋਂ ਘੱਟ ਦਿੰਦੀ ਨਹੀਂ, ਤੋਲਦਾ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੁਰਿੰਦਰ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਦਿੰਦੀ।
कांटे पे जाता है तब पता चलता है।
ਹਾਂ, ਉਦੋਂ ਬਾਈ 10 ਕਿਲੋ ਤੋਂ 8 ਕਿਲੋ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
<laughs> ठीक बात है।
ਹਾਂਜੀ।
तो ये देखो भाई बिल्कुल सीधे से अब भाई हैं अपने सेवक, और बहुत अच्छी झोटी तैयार की है इन्होंने। और पीछे देखो एक कट्टा तो शेरे हिंदुस्तान का है, इसके पीछे वो बैठा उधर, ये एक आगी कटड़ी भाई के पास कोहिनूर की, इस झोटी से आज ही बच्चा दिया इसने।
ਹਾਂ ਹਾਂ,
और एक उधर एम इक्यावन की इसी झोटी की पिछले साल की कट्टी, और ब्रीडिंग पे काम कर रहे हैं भाई। और एक कट्टी ये आ गई, ये कौन से बुल की बताई थी?
ये भी एम इक्यावन की, ये भी एम इक्यावन की।
ਇਹ ਉਹਦੀ ਨਵਾਬ ਦੀ ਜੀ ਆ।
हाँ ये नवाब वाली की है, ये उसकी बहन है।
हाँ बहन है मासी भाणजी है जिंदर भाई।
ठीक है ठीक है। तो ये देखो भाई, ब्रीडिंग पे पंजाब में बहुत काम हो रहा है। डॉक्टर साहब भी आए हुए हैं, मैं उनसे मिलवाता हूँ। आ जाओ डॉक्टर साहब, फिर तो अंधेरा हो जाएगा, क्या बताओ, बच्चे तो देख लेंगे आप जो आप दिखाओगे। कैसी लगी झोटी नवाब वाली?
ਵਧੀਆ ਜੀ ਪੂਰੀ ਟੌਪ ਕਲਾਸ।
आ, पहले तो सत श्री अकाल डॉक्टर साहब, अपना नाम बताओ पहले तो।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ।
जसविंदर भाई, आ, आ, आपका गांव कौन सा है?
ਚਚੋਹਰ ਗਾਮ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਲ ਲੱਗਵਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਇਸ ਪਿੰਡ 'ਚ।
अच्छा, अपने एचएसबी के रखते हो सीमन?
ਹਾਂ ਵਾਧੂ ਜੀ।
तो कैसे बच्चे आ रहे हैं एचएसबी?
ਵਧੀਆ ਬੱਚੇ ਆ ਰਹੇ ਜੀ।
अच्छा
ਔਨ ਰਿਕਾਰਡ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਜੀ।
अच्छा, रिकॉर्ड रखते हो।
ਹਾਂਜੀ।
तो कौन कौन से बुल के कैसे आए हैं बताओ।
ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇ ਆਈ ਹੈ ਜੀ ਕੱਟੀ ਆ ਕਟੜੀ ਆ ਵਧੀਆ ਜੀ।
अच्छा, प्रधान की अच्छी कट्टी है।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ।
अच्छा, कोई फोटो?
ਬਤਾ ਬਤਾਬ ਦੀ ਆਈ ਹੈ ਜੀ।
अच्छा
ਅਤੇ ਬੁਲਟ ਦੀ ਆਈ ਹੈ ਜੀ।
अच्छा, कट्टियाँ ही हैं।
ਹਾਂਜੀ।
कट्टी ज़्यादा आई के कट्टे ज़्यादा आए?
ਕੱਟੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਈਆਂ ਜੀ ਇਸ ਵਾਰ।
अच्छा ठीक है, तो संतुष्ट हो पूरे रिजल्ट से।
ਹਾਂਜੀ।
यहाँ भी आप ही संभालते हो सीमन समन का काम?
ਨਾ ਇਹ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ।
अच्छा, इधर कोई और भाई आता है।
ਹਾਂਜੀ।
तो झोटी कैसी लगी नवाब वाली?
ਵਧੀਆ ਜੀ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਰਹਿਣਾ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਸੇਵਕ ਸਿੰਘ।
अच्छा ठीक है, तो अपना नंबर भी बता दो, कोई इस एरिए का कोई सीमन लगवाना चाहे तो।
ਚੁਰਾਨਵੇਂ ਸੱਤ ਸੌ ਅਠਾਸੀ ਅਠੱਤਰ ਤਿੰਨ ਸੌ ਪੰਜ ਜੀ।
हाँ हाँ ठीक है, इस नंबर पे फ़ोन करके एचएसबी का सीमन कोई भाई लगवा सकता है।
ਹਾਂਜੀ ਕੋਈ ਮਰਜ਼ੀ ਲਵਾ
तो कंसप्शन कैसी मिल रही है भाई साहब?
ਵਧੀਆ ਕੰਸੈਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ।
अच्छा, दोबारा जाना पड़ता है या नहीं जाना पड़ता?
नहीं जाना नहीं पड़ता जी।
एक ही सीमन लगाते हो या दो?
हाँ जी। ਇੱਕ ਵੀ ਲਗਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸਮਝਦਾ ਦੋ ਲਾ ਜਾਣਾ ਜੀ ਮੈਂ ਮਾਲਕ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ।
बारह घंटे चौबीस घंटे बाद है।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ।
अच्छा, रुकी जाती हैं लगभग।
ਰੁਕ ਜਾਂਦੀ।
एक नंबर होगी कंसप्शन तो किसी और सीमन स्टेशन की नहीं होनी ऐसी कंसप्शन।
ਹਾਂਜੀ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ ਕੰਸੈਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ।
हाँ हाँ हाँ
ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੈਂ ਲੈਣਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਪਲਾਇਰ ਤੋਂ ਪੁੱਛਿਓ ਜੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕੂਲਰੀਆਂ ਤੋਂ।
अच्छा
ਇੱਥੇ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਲੈ ਦਿਓ।
अच्छा,
ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੈਂ ਲੈਣਾ ਸੀਮਨ ਜੀ।
चलो बढ़िया है। तो आपका ना ही हो जाएगा पूरे एरिया में भाई साहब।
ਹਾਂ
चलो ठीक है जी।
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।
कट्टी ठीक लगी नवाब की?
ਹਾਂ ਵਧੀਆ ਜੀ।
नवाब का भी ठीक लग रहा है सीमन?
ਵਧੀਆ ਨਵਾਬ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ.
अच्छा चलो ठीक है डॉक्टर साहब।
ਆ ਨਵਾਬ ਦਾ ਇੱਕ ਲਾਗਲੇ ਪਿੰਡ ਲਾਇਆ ਜੀ ਦਲੇਲ ਵਾਲੇ ਉੱਥੇ ਕੱਟਾ ਆਇਆ ਜੀ ਰਾਤ ਸੂਈ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ।
अच्छा अच्छा ठीक है, चलो ठीक है डॉक्टर साहब, थैंक यू आपका भी।
ਹਾਂਜੀ। ਉਹ ਵੀ ਸੇਵਕ ਸਿੰਘ ਆ ਜੀ ਮੁੰਡਾ।
अच्छा, सेवक नाम ही है उसका भी।
ਹਾਂਜੀ।
ठीक है ठीक है। ये देखो भाई, आप अभी लाइव चलाते हैं, लेट हो रहे हैं।
ਉਹ ਆਪਣੇ।
लैब चल रहा लैब चल रहा है।
ठीक है भाई, राम राम सभी को, सत श्री अकाल।